अगली खबर में बात करते हैं सागर की, जहां देवरी में उस समय हड़कंप मच गया जब मगरमच्छ रहवासी इलाके में घुस गया। मगरमच्छ होने की सूचना मिलते ही लोगों की भीड़ जमा हो गई। वन विभाग को सूचना दी गई, लेकिन काफी समय बाद भी विभाग की टीम नहीं आई। ऐसे में रहवासियों ने ही मगरमच्छ को पकड़ने का रेस्क्यू शुरू किया। लोगों की भीड़ ने करीब दो घंटे की मशक्कत के बाद मगरमच्छ को पकड़ लिया, जिसके बाद वन विभाग को सौंप दिया गया है। दरअसल देवरी के महाकाली वार्ड और पृथ्वी वार्ड के बीच से सुखचैन नदी निकली है। बारिश के मौसम में नदी में मगरमच्छ आ गया था। पिछले करीब एक सप्ताह से अलग-अलग समय पर लोगों को नदी में मगरमच्छ दिख रहा था, जिस कारण वार्डों के रहवासी दहशत में थे। इसी बीच रात के समय अचानक मगरमच्छ नदी से निकलकर रहवासी इलाके में पहुंच गया। लोगों को देखकर मगरमच्छ ने झपट्टा मारा, जिसके बाद महाकाली वार्ड में हड़कंप मच गया। देखते ही देखते सैकड़ों लोगों की भीड़ जमा हो गई। लोगों ने वन विभाग को मगरमच्छ होने की सूचना दी। सूचना पर भी जब वन विभाग की टीम मौके पर नहीं पहुंची तो लोगों ने ही मगरमच्छ का रेस्क्यू शुरू कर दिया। जोखिम उठाकर कुछ युवाओं ने मगरमच्छ को पकड़ा और रस्सी से मुंह बांध दिया। करीब दो घंटे की मशक्कत के बाद उसे पकड़ लिया गया, जिसके बाद लोगों में मगरमच्छ के साथ फोटो खिंचाने की होड़ लगी। मगरमच्छ को नगर पालिका के मवेशी पकड़ने वाले वाहन के पिंजरे में कैद किया गया। मामले में रहवासियों ने मगरमच्छ को सुरक्षित वन विभाग के हवाले कर दिया गया है। घटनाक्रम की सूचना मिलते ही देवरी थाना प्रभारी आशीष शर्मा मौके पर पहुंचे और मामले की जानकारी ली।